दिल्ली में मुझे आपने सेवा करने का मौका दिया, हमने बस्तर में स्टील कारखाने का काम तेजी से पूरा करवाया। भाजपा सरकार ने लगभग चौबीस हजार करोड़ रुपए इस स्टील, स्टील के कारखाने पर लगाए। इससे इस क्षेत्र के पचास पचपन हजार साथियों को रोजगार मिलना तय हुआ है। सरकार ने यह भी तय किया है कि स्टील की जो प्लांट की क्षमता है उसको और बढ़ाना है, मुझे और पूंजी लगानी है ताकि ज्यादा लोगों को काम मिले। यानी स्टील प्लांट पर अब जी हजारों करोड़ रुपयों का और निवेश होने वाला है। और जब ज्यादा निवेश होगा और बड़ा कारखाना होगा तो पूरे विस्तार की किस्मत और तेजी से बदलने वाली है। अब मैं आपको बताता हूं, मेरे यहां गुजरात में स्टील बनाने का एक कारखाना है, वहां तो आयरन और भी नहीं है, हम बाहर से लाते हैं। लेकिन स्टील कारखाना होने के कारण कार बनाने के अनेक कारखाने वहां लग गए, गाड़ियां बनाने, क्योंकि स्टील की उनको जरूरत थी, पास में ही मिल जाता था। अब यहां स्टील बन रहा है ना, और भी कारखाने यहां लगने वाले हैं। और यहां पर करीब डेढ़ लाख साथियों के लिए नौकरी की, रोजगार की संभावना बनेगी। और मेरे शब्द लिखिए भैया, आज छत्तीसगढ़ का नौजवान रोजगार के लिए बाहर जाता है, एक दिन ऐसा आएगा हिंदुस्तान के नौजवान रोजगार के लिए बस्तर आना चाहेंगे, बस्तर आना चाहेंगे। आप कल्पना कर सकते हैं, Modi अगर ये काम कर देगा तो कांग्रेस के लोगों के लिए भ्रष्टाचार के रास्ते रुक जाएंगे। खदान में से जो माल खाते थे उस पर Modi ने ताला लगा दिया और इसलिए छटपटा रहे हैं, छटपटा रहे हैं। आज भी, आज भी कितनी झूठी बातें फैलाई, लेकिन आपने उन पर ये तमाचा मारा, इतनी पब्लिक आकर के आपने उनको तमाचा मारा है।
झूठी बातें फैलाकर इनका इरादा समझिए, बस्तर के मेरे नौजवानों इनका इरादा समझिए। ये झूठी बातें फैलाकर ये स्टील प्लांट को भी हड़पना चाहते हैं। इस स्टील प्लांट को भी कांग्रेसी अपने बच्चों, अपने रिश्तेदारों की तिजोरी भरने का माध्यम बनाना चाहते हैं। लेकिन मेरे बस्तर के भाइयों बहनों, ये Modi की गारंटी है, ये Modi नहीं होने देगा। ये बस्तर का स्टील प्लांट आपका है, बस्तर के लोगों का है। इस स्टील प्लांट के मालिक मेरे बस्तर के लोग हैं, मेरे छत्तीसगढ़ के लोग हैं। Modi इसका मालिक नहीं है, Modi इसका मालिक नहीं है, और न ही कोई दूसरा नेता, कोई कांग्रेसी को मैं इसका मालिक बनने देने वाला हूं। इस प्लांट के मालिक सिर्फ और सिर्फ बस्तर के मेरे भाई बहन है। ये हक आपका है, कोई आपका हक छीन नहीं सकता है। इस पर कांग्रेस के नेताओं को किसी भी हालत में कब्जा नहीं करने दिया जाएगा। उनको कटकी कंपनी, कमीशन कंपनी, भ्रष्टाचार, बेईमानी करने का मौका नहीं दिया जाएगा। आप मेरे साथ सहमत हैं? तो एक काम करिए, अपना मोबाइल फोन निकालिए और उसकी फ्लैश लाइट चालू कीजिए। मेरी इस बात के समर्थन में अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू करिए। शाबाश, देखिए वहां दूर दूर तक शाबाश। ये, ये ताकत है। वाह, देखिए ये मीडिया वाले आपकी फोटो निकाल रहे हैं, देखिए ये समर्थन है, ये स्टील प्लांट के लिए समर्थन है। कैसा झूठ बोलते थे और ईमानदारी देखिए, ये सच्चाई यहां देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे बस्तर के भाइयों बहनों।
मेरे परिवारजनों, कांग्रेस का ट्रैक रिकॉर्ड दिखाता है कि उसे छत्तीसगढ़ के लोगों की परवाह नहीं है। उसकी प्राथमिकता सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ की संपदा को लूटना है। छत्तीसगढ़ की खनिज संपदा को लूटने भी कांग्रेस ने कोई कसर नहीं छोड़ी। यहां से जो भी खनिज निकलता था उसका लाभ कांग्रेस के राज में, में हमने बड़ा बदलाव किया। हमने डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड बनाने का फैसला किया, यानी जो भी खनिज यहां से निकलेगा उसका एक हिस्सा आपकी मालिकी का होगा, आपके विकास के लिए होगा। ये खनिज Modi की मालिकी की नहीं है, ये खनिज छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार की नहीं है, ये आपकी है। इसका हक आपको देने का काम ये Modi ने किया है।
दोस्तों, Bastar Darpan में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अभी आप लोग सुन रहे थे हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी को। आज वो jagdalpur आए हैं और लाल बाग में उनका आज ये भाषण हुआ। हालांकि चुनाव है तो चुनाव में तो सारे मंत्री अभी हमारे बस्तर और छत्तीसगढ़ में आएंगे ही लगभग। तो Modi जी ने nagarnar पर, जो हमारे nagarnar में NMDC का स्टील प्लांट है, उस पर विशेष बोला था। तो ये वीडियो हमने इतना काट कर मेन वीडियो से पहले लगा दिया था। Modi जी को मैं आ, बता तो नहीं सकता हूँ, लेकिन उनको पता जरूर होगा। उनके जो भी यहाँ पर नेता मंत्री वो बताए होंगे कि कल nagarnar NMDC में हमारे आदिवासी समाज के भाई बहनों ने कितना बड़ा आंदोलन किया था। और उन्होंने ए, उस विषय पे तो कुछ नहीं बोला, लेकिन उन्होंने ये जरूर बोला कि आ, कुछ आ, कांग्रेस के नेता हैं जो आप लोगों को बहला फुसला करके आ, सच्चाई नहीं बता रहे हैं। फिर उन्होंने इस वीडियो में सच्चाई बताया कि NMDC बन जाएगा तो क्या-क्या लाभ पहुंचेगा यहाँ के लोगों को। बताया कि पचास पचपन हजार नौकरियां तो अभी हो गई है मतलब, लेकिन जब चालू हो जाएगा तो लगभग डेढ़ लाख नौकरियां मिलेंगी। तो Modi जी जो कल आंदोलन हुआ था वो यहाँ के लोग इसीलिए आंदोलन किए थे कि नौकरी मिले, डेढ़ लाख नौकरी मिले या पांच लाख नौकरी मिले, लेकिन यहाँ के लोगों को और यहाँ के जो हमारे आदिवासी भाई बहन हैं उनको भी तो नौकरी मिले। कल आंदोलन इसलिए था कि बाहरी लोगों को ज्यादा से ज्यादा नौकरियां मिल रही हैं और यहाँ के लोगों को नौकरी मिल ही नहीं रहा है, तो इसी के लिए तो आंदोलन भी था कल। तो आप जो बोले चलिए ठीक है, अच्छी बात है, स्टील प्लांट बन रहा है या बन ही गया है, चालू भी एक प्लांट हो गया है, अ, नौकरी डेढ़ डेढ़ लाख निकलेगा। तो जो यहाँ के मूल निवासी हैं उनके लिए अगर कुछ ऐसा नियम बनने की वही ज्वाइन करेंगे, वो काम करेंगे, या कुछ परसेंटेज रहे कि सत्तर अस्सी साठ पचास जो भी इतना परसेंटेज में वही के निवासी रहेंगे, ऐसा कुछ तो अभी तक लोगों का कहना है कि नहीं है, सब बाहर के लोग आके जॉब कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, तो ठीक है। आ, Modi जी इस पर भी जरूर कुछ आगे प्रकाश डालिएगा। दोस्तों आप लोग क्या कहना चाहते हैं बताइए जरूर। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।